तो हेलो फ्रेंज कैसे हैं आप सब मैं हूलक शराव देख रहे हैं लेज गेमिंग तो फ्रेंज आज हम बात करेंगे टौफ आप एड़ोंस फॉर माइनक्राफ प्रॉकेट एडिसन के लिए तो फ्रेंज अगर आपको पताने की एड़ोंस क्या होता है तो मैं आपको बता दूं की एड़ोंस एक तुरह का रिसोर्सेस और बिहेवियर पैइक होता है जिसे आप अपने minecraft world में add कर सकते हैं और इससे आपको अपने world में कुछ नया features देखने को मिलेगा तो friends इस वीडियो मैं जिस जिस add on की बात करूँगा उन सबका link आपको description में मिल जाएगा और friends वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने हमारा चैनल सबस्क्राइब नहीं किया है तो कर लिजे और इससे वीडियो को जरूर लाइक कर दीजेगा ताकि हम और भी ऐसे वीडियो लाते रहें तो let's start तो friends सब हम बढ़ते हैं अपने countdown के पहले add on की तरफ तो number 5 पे जो add on आता है उसका नाम है Avengers Infinity War add on तो friends जैसा कि इस add on का नाम है इस add on में आपको Avengers Infinity War के character और item मिलेंगे इसमें आपको कुछ नए armor मिलेंगे जैसे की Iron Man का armor Captain America का armor और Black Panther का armor और friends इसमें आपको Infinity Gauntlet भी देखने को मिलेगा और इस Infinity Gauntlet में आप बहुत सारी power रहेगी उसमें Speed की Regeneration और Jumping और बहुत सारी power देखने को आपको मिलेंगी और friends इसमें आपको Thanos भी देखने को मिलेगा और इसमें आपको Vendicator और Evoker के जगा Thor और Dr. Strange भी मिलेंगे तो friends अब हम बढ़ते हैं अपने अगले add-on की तरव तो number 4 पर जो add-on आता है वो है Dragon add-on तो friends ये वाले add-on में आपको dragons देखने को मिलेंगे और इसमें से जो पहला dragon है वो है Sea Serpent तो friends ये वाला dragon पानी में रहता है और बहुत ही ज़्यादा badass दिखता है और जो हमारा दूसरा dragon है वो है Black Dragon ये कुछ-कुछ अपना Ender Dragon की तरह ही दिखता है तो friends इस वाले add-on के मदद से आप dragon को अपने world में add कर सकते हैं ये बहुत ही अच्छा add-on है इसमें आपको zero lag देखने को मिलेंगी तो friends अब हम बढ़ते हैं अपने अगले add-on की तरफ तो number 3 पे जो add-on आता है वो है Air drop add-on तो friends इस वाले add-on में आपको flare gun की recipe मिलेगी तो आपको इस recipe से flare gun बना लेना है और इसे आपको हावा में fire करनी है तो थोड़ी देर बाद वहाँ पे air drop गिरेगी friends इसे वाले add-on बहुत ही अच्छा है इसे आप अपने PUBG वाले server में भी यूज़ कर सकते हैं तो friends अब हम बढ़ते हैं अपने अगले add-on की तरफ तो number 2 पे जो add-on आता है वो है RL Craft Mobile add-on तो friends ये add-on RL Craft का सस्ता version है इसमें आपको thirst bar और temperature bar भी देखने को मिलेंगा और friends से इसमें आपको अलग 3 भी देखने को मिलेंगी और कुछ अलग-अलग mob खतरनाग mob भी देखने को मिलेंगे तो friends अब हम बढ़ते हैं अपने अगले add-on की तरफ तो number 1 के add-on की तरफ जाने से पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लिजे और bell के आइकन को भी प्रेस कर दीजेगा तो number 1 पे जो add-on आता है वो है cave update add-on तो friends minecraft में काफी दिनों से ये मांग थी की cave update लाया जाए तो cave update चाहने वाले audience के लिए ये add-on बनाया गया है इसमें आपको कुछ नए cave sound देखने को मिलेंगे इसमें आपको कुछ नए cave में रहने वाले mobs भी देखने को मिलेंगे जैसे की undead miner और trapped villager और friends इसमें आपको एक नए बॉस भी देखने को मिलेगा जिससे आप लड़ सकते हैं तो friends अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो please इसे like कर दिजेगा और इस channel को subscribe कर दिजे ताकि हम और भी ऐसे वीडियो लाते रहे अब हम मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई